क्वेश्चन नंबर छठा देखिए, पांचवा हो चुका है, छठा देखिए। थोड़ा ठंडी लगने लगा इसलिए मैं इसको पहन लिया अभी। ठीक है भाई, ठंडी का टाइम है तो ठंडा लगने लगा है। चलो आगे बढ़ें, आपको भी ठंडा लग रहा है ना? देखो कह रहा है कि हिंदी में यहाँ दिख रहा है, पढ़ लीजिए, इंग्लिश में मैं सुना रहा हूँ question. A hemispherical tank is made up of an iron sheet one centimetre thick, मतलब आ, एक हेमी स्फेरिकल टाइप की टंकी है, यानी अर्धगोला आकार की एक क्या है, टंकी है, जो कि वन सेंटीमीटर मोटी लोहे की चादर से बनी हुई है। देखो भैया इसका मतलब समझना, ये मोटकी लोहे का चादर का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जैसे कोई टंकी है, डिब्बा है, ड्रम है, लोटा, गिलास, बाल्टी, आपके घर में बर्तन देखे हो ना, तो बर्तन की एक मोटाई होती है ना, कहते हैं ना ये गिलास बड़ा मोटा है, वो बाल्टी बड़ी भारी है, वजन में देखे नहीं बर्तन का वजन ज़्यादा होता है जो भारी होता है ना। तो ये टंकी है, इसकी ये मोटाई, ये जो किनारे किनारे देख रहे हो ना, ये इसकी क्या होगी, मोटाई होगी, जो इसमें लोहा लगा है, ये लोहे की है, याद रखना। पहले गगरा आता था, इसे हंडा देखे होगे नहीं आप लोग, अगर ज़्यादा क्लास में होगे तो आपको पता होगा, पीतल का होता था। ये क्या इसकी मोटाई है। तो ये वही है, लोहा है जो किनारे किनारे आपको दिख रहा है ना, बीच में इसमें जगह है, खाली जगह है। इसकी मोटाई कितना है, वन सेंटीमीटर, याद रखना। मैं इसको थोड़ा आपको समझाने के लिए ज़्यादा मोटा कर दे रहा हूँ जिससे आपको दिखाई पड़े। ये क्या है, इसकी मोटाई है, ठीक है भैया, क्या है ये वन सेंटीमीटर इसकी क्या है, मोटाई है। लाल वाला जो है क्या है, इसकी मोटाई को दिखा रहा है कि इतना मोटा लोहा है, ठीक है। आगे बढ़े, आगे क्या कहता है, आ, कह रहा है if the inner radius is one centi one metre, if the inner radius is one metre then find the volume of the iron use to make the tank. पहली बात तो जो आयरन सीट है उसकी मोटाई वन सेंटीमीटर है, बहुत आसान है, ठीक है भैया। ये वन सेंटीमीटर मोटी है इसकी चादर की मोटाई, ठीक है। ये क्या है, वन सेंटीमीटर। इसका इनर रेडियस, रेडियस बोल रहा है ना, if the inner radius is one metre, यानी जो इसका आंतरिक रेडियस है वो क्या है, वन मीटर है। तो बाहरी क्या होगा, आंतरिक का मतलब जान रहे हो, रेडियस मतलब इसके अंदर का जो त्रिज्या है। जैसे फॉर एग्जांपल ये यहाँ पर अगर इसका हम सेंटर मान लें तो ये कितना है, वन मीटर है, इसको हम स्मॉल are से दिखा रहे हैं, ये वन मीटर है, समझना एकदम अच्छे से, ठीक है। तो आगे पूछ रहा है, और चद्दर की उस सीट की जो मोटाई है जिससे ये बनी है टंकी, वन से वन सेंटीमीटर है। देखो प्यार से देखना, हड़बड़ी में नहीं समझ में आने वाला भैया, ठीक है। तो टाइम भले दस मिनट लग जाए क्वेश्चन में, लेकिन समझ के चलना है अच्छे से। तो इसकी मोटाई वन क्या है, सेंटीमीटर है। तो अगर हम बोलें, यहाँ पे समझना मेरे भाइयों, कि इसको यहाँ से मिलाएं पूरा, याद रखना बाहर से लेकर के एकदम यहाँ तक, और इसको मैं कैपिटल आर से दिखाऊं तो इसकी जो लंबाई हो जाएगी कैपिटल आर की, यानी जिसे हम बोलेंगे आंतरिक नहीं बाह्य त्रिज्या, पूरा मिला करके टंकी की इसमें मोटाई भी शामिल है, याद रहे इसमें टंकी की मोटाई शामिल नहीं है, ठीक है, स्मॉल आर वाले में। तो ये आर जो कैपिटल आर है इसका मान कितना है, आ, इसकी आंतरिक त्रिज्या वन मीटर है, कैपिटल आर का मान कितना हो जाएगा भैया, वन मीटर तो ये ऑलरेडी था और वन सेंटीमीटर ये था, यानी हम कह सकते हैं इसका जो कुल लंबाई हो जाएगा वो one metre plus one centimetre हो जाएगा, कैपिटल आर का मान। समझ रहे हो कि नहीं, one metre plus one centimetre. और यहां से थोड़ा चीज समझ लेना, चूंकि सौ सेंटीमीटर बराबर वन मीटर, ठीक है, समझना, इसलिए वन सेंटीमीटर में कितना मीटर बोलो, वन सेंटीमीटर में वन अपान हंड्रेड मीटर, ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर में वन मीटर और वन सेंटीमीटर में वन अपान हंड्रेड मीटर, ये डन भैया हो। वन अपान हंड्रेड के इसका मतलब जान रहे हो तुम कि नहीं जानते हो? इसको जब दशमलव में बदलोगे तो zero point zero one M M हो जाएगा, ओ सॉरी एम एम नहीं मतलब एम। तो कुल मिलाकर के फाइनल में आप कह सकते हो कितना, जीरो पॉइंट जीरो वन मीटर और ये वन मीटर दोनों जोड़ दो तो देखो वन और वन पॉइंट, ए रुक जा यार, ये वन है, बे रुक जा, वन और ये जीरो पॉइंट जीरो वन, तो ये हो जाएगा one point zero one metre final में कैपिटल आर का मान। समझ रहे हो, ये कैपिटल आर का मान है बाबू, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, कैपिटल आर का मान हो जाएगा वन पॉइंट जीरो वन मीटर। कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी नहीं? आगे बढ़े, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलो कोई हैरानी नहीं किसी को, नो। तो अब तो हमें पता हो गया आर और कैपिटल आर। अब हमें क्या निकालना है, कह रहा है कि लोहे को बनाने में लगे जो आयतन है उसको निकालिए, वॉल्यूम लोहा का। तो देखो भैया सिंपल सी बात है, पहले हम पूरे टंकी का आयतन निकाल लेंगे और फिर हम टंकी के अंदर का आयतन निकाल लेंगे और उसमें से उसको घटा देंगे, तो जो बचेगा वो मेन ये जो लोहा यूज हुआ है उसका आयतन आ जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई ना समझ में? समझ में आई? जैसे ऐसे समझो, बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, अब नहीं समझ में आएगा कमेंट करना, बताऊंगा फिर से, ठीक है। आगे बढ़ें, चलिए अब लिखोगे आप क्या, पहले बाहर का आयतन निकाल लेते हैं फिर अंदर का निकाल लेंगे, दोनों घटा लेंगे। लिखो संपूर्ण अर्धगोलाकार टंकी का आयतन बराबर, हिंदी में ही करवा रहा हूं, इंग्लिश वाले अपना इसको ट्रांसलेट कर लेना, ठीक है। संपूर्ण अर्धगोलाकार टंकी का आयतन बराबर कितना हो जाएगा? गोले का आयतन जो होता है क्या होता है? चार बटा तीन पाई आर क्यूब ना, लेकिन ये अर्ध गोला है, सेमी स्फेरिकल है, तो टू अपान थ्री होता है पाई आर क्यूब। यहां पर याद रहे आर का मान कैपिटल आर यूज करना है। क्या करना भैया? कैपिटल आर यूज करना बाबू, ठीक है। चलो तो ये हो जाएगा दो बटा तीन इंटू पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान one point zero one into one point zero one into one point zero one. इनको हटा दो यहाँ से, इनका काम हो गया चंगा। इनको साइड रखो, जो काम लगेगा फिर ले आके रख लेना। आ, इनको भी साइड कर लो। चल भाई तुम भी आजा साइड में, सब लोग साइड में रहो। हम्म, सभी समझ रहे हो ना? अभी साइड कर दे रहा हूँ, फिर उस पर ले जाके दिखा दूंगा, कोई बात नहीं। चलो तो अब क्या करेंगे भैया हो, इनको तीन बार गुणा करना बाबू, one point zero one into one point zero one. हल करना है, हल करना मुझे उम्मीद है कि आप सभी को आता है, कोई दिक्कत नहीं किसी को कैलकुलेशन में, हम्म, कोई मिस्टेक करना नहीं। चलो फटाफट कर डालो। बाईस दूना चौवालीस, देखो तीन से इसको काटेंगे, तीन त्रिका नौ, एक बचेगा, ये ग्यारह कटेगा नहीं। फाइनल में एक सौ एक का घन कितना होता जानते हो? एक सौ एक को तीन बार गुणा करो। हाँ कमेंट सबका आ रहा है, टेंशन नहीं लेने का। चलो बिल्कुल बिल्कुल मोहित कुमार, कमेंट देख रहा हूँ, नीचे झुकना पड़ता है, नीचे फोन रखा है और उसमें लैपटॉप में भी दिख रहा है, क्या करूँ। चलो करो फट से। आ, तो ये कितना आ जाएगा? मुझे लगता है कि दस तीस तीस के लगभग आएगा। करो तो ये हो जाएगा दस तीस तीस एक, इतने आएगा ना। एक सौ एक का घन हो जाता है कुल मिलाकर के, ठीक है। अब इसमें दशमलव का हिसाब करेंगे कैसे, देखो भाई सिंपल सी बात है, मैं ये किया हूँ वन पॉइंट जीरो वन का घन, यानी एक सौ एक का मैं घन किया हूँ तो ये इतना आया है। दशमलव देखो तीन अंक पर है, कितने पर? यहाँ पे दो दो चार दो छः, छः अंक पर दशमलव लगेगा तो तीन तीन छः, यानी वन पॉइंट ये सब पूरा बन जाएगा। नीचे देखना मेरे भाई इक्कीस आएगा, कितना आएगा नीचे? इक्कीस आएगा। इनको भाग कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं किसी को, बताओ हो गया आंसर। चलो तो इनका मल्टीपल करोगे तो पैंतालीस पॉइंट समथिंग आएगा, तीन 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 आएगा क्या ऐसे करके देखो, कैलकुलेशन कर लेना मुझे बताना, ठीक है। इक्कीस से भाग करो, चलो फट से लिखते जाओ, मैं सामने से हट रहा हूं, जल्दी जल्दी लिखते जाओ फटाफट। देखो इक्कीस का इसमें भाग कर लोगे ना, कर लोगे? ठीक है, 2.159 आएगा और ये सेंटीमीटर में था तो इसलिए सेंटीमीटर का क्यूब। कोई दिक्कत नहीं किसी को? नहीं ना? पक्का कर लोगे? ठीक है, आगे बढ़ें, चलो डन। तो भैया उम्मीद है कि आप इसको समझ गए होंगे। अभी आंसर नहीं आया, अभी ये बाहरी आया, आंतरिक भी निकाल लेंगे। ये भाग वाग जिनको नहीं आया बता देना। देखो सिंपल सा इक्कीस का भाग करना है पैंतालीस में, तो इक्कीस दूना बयालीस होता है, दो बार जाएगा, और चूंकि बयालीस होगा और ये पैंतालीस है, तीन ज़्यादा है तो ऊपर से क्या होगा, तीन नीचे उतर आएगा। फिर दशमलव बढ़ा के क्या करोगे, जीरो उतारोगे। हाँ जीरो उतारोगे तो क्या बन जाएगा, तीन आया था शेषफल, जीरो तीस हो जाएगा, तीस में इक्कीस का भाग एक बार जाएगा तो दशमलव के बाद इसलिए एक बार गया है। ऐसे ऐसे ले जाओगे हो जाएगा, कैलकुलेशन तो कर ही लोगे ना। चलो तो मैं ये चीज़ मिटा देता हूँ। वीडियो अगर आपने शुरू से देखा है तो आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी कि कैसे हुआ था, है ना। ये साइड वाला मिटा दिया हूँ, बाद में अगर बीच में देखोगे तो नहीं पल्ले पड़ेगा। आगे बढ़ जाऊँ फिर आ, तो मुझे लग रहा है कि अगला पेज पे चलना चाहिए। अब लिखो अर्धगोलाकार टंकी का आंतरिक आयतन। आ, इसको मैं साइड रख देता हूँ, इधर जगह है जिससे ये थोड़ा एडजस्टमेंट हो सके। यहाँ दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, थोड़ा ढंग का हो जाए बस, ये थोड़ा सही हो जाएगा एक साइड में। अर्धगोलाकार टंकी के किसका आयतन, आंतरिक आयतन। इनको यहाँ रख लो, थोड़ा अच्छा लगेगा। लिखो अर्धगोलाकार, अर्धगोलाकार टंकी का आंतरिक आयतन। लिख लेते हैं, क्या फालतू लिखें। चलो आ, ये डन। Are का मान क्या था भैया, स्मॉल are का? स्मॉल are का मान बाबू आपका दिया था वन मीटर, क्यों यही दिया था, एक मिनट, हाँ वन मीटर दिया था, ठीक है, ये और आसान है। ये हो जाएगा दो बटा तीन इंटू बाईस बटा सात into one into one into one. Final में एक एक गुणा कर दोगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बाईस दूना हो जाएगा चौवालीस बटा इक्कीस, इनको भाग करोगे तो टू पॉइंट, देखो इक्कीस दूना बयालीस, आप कहोगे फिर ऐसे काहे लिख देते हो, लो कर ही देता हूँ। इक्कीस का भाग कितनी बार जाएगा, दो बार, बयालीस घटाओगे क्या आएगा, दो आएगा, ऊपर दशमलव बढ़ा के जीरो उतारोगे, भाग नहीं जाएगा इसलिए जीरो बढ़ा के जीरो उतारोगे। अब कितनी बार जाएगा, पांच बार, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस। अगर छः बार ले जाओ तो क्या बुराई है, छः कम छः, छः दूना बारह, एक सौ छब्बीस। अरे यार नौ बार जाएगा कम से कम, नौ एक कम नौ, नौ दूना अठारह, नौ बार जाएगा ना, करके देखो, ठीक है। तो ये पांच बार या छः बार नहीं बल्कि नौ बार जाएगा, तो नौ एक कम नौ, नौ दूना अट्ठारह, ठीक है। तो 2.9 और इसमें से घटाने पे देखो 11 आ रहा, फिर से जीरो उतार लेंगे तो फिर मुझे लगता है पाँच बार या चार बार जाएगा ना, कम से कम पाँच बार जाएगा। तो मान लेते हैं हम इसको पाँच बार जाएगा फिर, ठीक है, मान लेते हैं पाँच बार जाएगा। तो ये आपका आ रहा है two point zero nine five, ये सेंटीमीटर क्यूब। अब लिखेंगे टंकी को बनाने में लगे लोहे का आयतन बराबर, टंकी में को बनाने में लगे लोहे का आयतन बराबर, लिख लो, टंकी को बनाने में लगे लोहे का आयतन बराबर आ, टंकी का संपूर्ण आयतन माइनस टंकी का आंतरिक आयतन, ठीक है। क्या लिखोगे, टंकी का संपूर्ण आयतन, संपूर्ण आयतन माइनस टंकी का आंतरिक आयतन यानी इनर वॉल्यूम, ठीक है, outer volume minus inner volume, दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे मेरे भैया तो ये हो जाएगा बाबू two point one five nine minus two point zero nine five something. इनको घटा लो फट से, फिर मुझे बताओ। जीरो पॉइंट सिक्स थ्री के लगभग आएगा, क्यों कर लोगे ना, हम्म, zero point six three eight के समथिंग आएगा। आगे दिख रहा है zero point six three eight centimetre का क्यूब लगाना नहीं भूलना, सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। चलो देख लो, मैं आ, इसको थोड़ा सा हटा देता हूँ, जल्दी करो, मैं ये जो टेक्स्ट चल रहा है इसको हटा देता हूँ थोड़ा। चलो भैया, ए भाई रुक जाना, चलो दिख रहा है, किनारे दिख रहा है ना। अगला question number next, question number next, सतवां नंबर। पेज इसके लिए खाली छोड़ा गया था लेकिन फिर भी मैं सटा दिया एक पे, एक में सकतम संध्यान कर दिया, ठीक है कोई बात नहीं, अच्छा है, एक पेज में हो गया। आ, ये पेज अब फालतू हो गया, तो सतवां पे चलते हैं। देखो भैया सातवां क्वेश्चन आपके लिए रहेगा होमवर्क। ये क्या है, होमवर्क है। इसमें बहुत आसान था, क्या कह रहा था, दिख रहा है, कह रहा है कि उस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर है। कर लेना इसको होमवर्क, पता नहीं क्यों बहुत देर हो जाता है कैलकुलेशन में, मुझे लग रहा है ना। आठवां चलो, आठवां क्वेश्चन दिख रहा है, इंग्लिश में पढ़ के सुना देता हूँ।
रुकना। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है a dome of the building, a dome of the building is in the form of hemisphere. Dome मतलब जानते हो गुंबद, बिल्डिंग का ऊपरी भाग गुंबद, आपने सुना होगा अयोध्या वाला मामला, उसमें भी गुंबद शब्द यूज होता था बार बार, अगर आप यूपी वगैरह से हो तो मालूम होगा, है ना। हम्म, तो क्या कह रहा है, a dome of the building is in the form of hemispherical from inside, it was white washed at the cost of rupees four ninety eight point nine six. If the cost of white washing is rupees two per square metre, find, क्या फाइंड करना है, inside surface area of the dome, inside surface area of the dome, inside का मतलब आंतरिक, गुंबद का आंतरिक सरफेस एरिया मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखो ये लिखा है ना, गुंबद का आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, सरफेस एरिया मतलब वही, ठीक है, समझ गए। तो क्या करेंगे, चलो पहले चित्र बनाते हैं। चित्र बनाना जरूरी है क्या, बना लो चाहे ना बनाओ। आ, कह रहा किसी भवन का गुंबद का अर्ध गोले के आकार का है। कुल मिला के आपको हेमी स्फेयर के बारे में पता होना चाहिए, अर्ध गोले की ही बात हो रही, बाकी इसमें ज्यादा कुछ तीन पांच नहीं करना है, ठीक है भैया। हम्म, इसमें एक पेज का और भी ऑप्शन है ना, हाँ है। चलो फिर हल करते हैं, आओ शुरू करें कहानी। ये हेमी स्फेरिकल यहाँ पे लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी के बारे में सारी चर्चा यहाँ पे चलती है। तो भैया ले लो इनको, लेकिन इनको सही से इस्तेमाल करो जी। चलो दिख रहे हैं बाबूजी इधर साइड में, ए इधर आ जा राजा, काहे उधर भाग रहे हो। चलो देखो क्या कहता है, ये क्या है, गुंबद है एक मकान का, क्या है गुंबद मतलब ऊपर का चुरकी। देखियो ना मकान वकान पे या अधिकतर मंदिर मस्जिद पे ऊपर गुंबद लगता है, झंडा उंडा लोग लगाते हैं, उसी को गुंबद बोलते हैं, जो ऊपर ही सिरा होता है। किसी मंदिर पे देखो, मस्जिद पे इस पे झंडा लगता है, गोला गोला होता है, उसको गुंबद बोलते हैं, डोम बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। ओके डन। चलो तो कह रहा है अंदर से इसमें सफेदी कराने का जो व्यय है वो दिया है। अंदर से मतलब इस गुंबद है ना, इसको अंदर में क्या करना, सफेदी कराना है। मतलब मैं सफेदी कर देता हूं, काहे को दूसरा कलर करो। ये अंदर से क्या करना, सफेदी कराना है। तो सफेदी कराने का खर्चा पाँच सौ रुपये आ रहा है। तो अंदर से कराने का मतलब ये सिर्फ इतना ही नहीं, अंदर से सफेदी कराने का मतलब इसका आंतरिक पार्ट जो है पूरा अंदर में कुल तो पोता जाएगा ना, कुल तो सफेदी होगा ना, समझ रहे हो। उसकी यहाँ पे रुपया दिया है, तो कितना रुपया खर्च हुआ है इसको कराने में लगेगा वो यहाँ पे दिया है, इसका रेट भी दिया है। तो आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, लिखो सरफेस एरिया इंटू रेट बराबर कॉस्ट, ये सूत्र होता है।
सरफेस एरिया, इसको हिंदी में बता देंगे, अभी रुक जाओ भैया। Surface area into rate equal होता है कॉस्ट, यानी पृष्ठीय क्षेत्रफल गुणा दर बराबर कुल लागत, ये सूत्र होता है। पृष्ठीय क्षेत्रफल गुणा दर, दर मतलब रेट, जो रेट से वो उसमें खर्चा हो रहा है, बराबर कुल लागत, ठीक है, ये होता है हिंदी में। तो भैया हो, इसमें हमें पहले तो पृष्ठीय क्षेत्रफल पता ही नहीं है, हम्म, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल यहीं से निकल जाएगा चाचा, कहाँ से, इसी में से निकल जाएगा। पृष्ठीय क्षेत्रफल को अगर हम एस ए मान लें, surface area S A short में, इंटू रेट, रेट दो है, कॉस्ट है चार सौ अट्ठानबे पॉइंट नाइन सिक्स, तो यहाँ पे भैया एस ए बराबर हो जाएगा बाबू आपका चार नौ आठ पॉइंट नाइन सिक्स बटा दो, तो एस ए बराबर हो जाएगा, दो से कटेगा, दो दूना चार, दो चौक आठ, दो नौ अठारह, पॉइंट दो चौक आठ, दो अठे सोलह, यानी two forty nine point four eight. ये हो जाएगा सेंटीमीटर में है, मीटर में दिया ना भैया, मीटर में, मीटर का स्क्वायर। पहला आंसर आ गया गुंबद का पृष्ठीय क्षेत्रफल। नीचे कह रहा है कि गुंबद के अंदर की हवा का आयतन, गुंबद के अंदर की हवा का आयतन मतलब वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फेरिकल, इसका क्या निकालेंगे, वॉल्यूम निकालेंगे। अब सरफेस एरिया ये हो गया, आ गया ना, आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब हवा का आयतन लिखो, वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फेयर। देखो अब करेंगे क्या पता है, जो सरफेस एरिया है ना उसको बराबर करेंगे किसके, दिए गए सूत्र के ही बराबर करेंगे। वहां से हम रेडियस निकालेंगे और रेडियस निकालने के बाद फिर वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फेरिकल निकालेंगे, इसका आयतन निकालेंगे। अभी तो ये क्या है, क्षेत्रफल आया है, क्षेत्रफल के बाद आयतन निकालेंगे, मतलब गुंबद में कितनी हवा भर सकती है। जैसे ये मान लो भगोना है, या आप हौदी देखे हो जिसमें गैया वैया कोयर देते हैं चारा, उसमें कभी कभी पानी भी भरते हैं, पता है तुम्हें? तो जितना उसमें पानी भर क्या है वो उसका आयतन है। अब उसमें चाहे पानी भरो, चाहे हवा भरो, चाहे माटी भरो, बात तो वही हुई ना। तो क्या करेंगे, इसका वॉल्यूम निकालेंगे। वॉल्यूम के लिए हमें रेडियस चाहिए, रेडियस पता नहीं है, इसका हमें रेडियस नहीं पता है। तो पहले क्या करेंगे, पहले जो हमें मिला है सरफेस एरिया उसकी सहायता से पहले ब-, अरे, और रेडियस निकालेंगे। ठीक है भाई, चलें आगे बढ़ें, अगले पेज पे चलो। लिखो सरफेस एरिया, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, लिखो इसी का पार्ट है ये आठवां का, याद रखना ये आठवां का ही पार्ट है, ठीक है। अ, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पे चाहे ना लिखो नंबर, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, या इंग्लिश में लिख लो सरफेस एरिया इक्वल। देखो 249.48 ये आया है। और मेरे भाई इसका सूत्र क्या होता है जानते हो? टू पाई आर स्क्वायर होता है ना। तो बाबू देखो दो चार नौ पॉइंट चार एट और दो गुणा पाई, अब पाई का मान क्या रखोगे? बाईस बटा सात और गुणे आर का स्क्वायर बराबर दो चार नौ पॉइंट ये चार आठ, ठीक है। आ, देखो यहाँ पे समझना, अब अगर हम इनको ऐसे कर लें, इनको ऐसे कर लें, इनका तिरछा गुणा करेंगे तो सात का गुणा इसमें होगा, इनका इसमें होगा। इस तरीके से आपको यहाँ से आर स्क्वायर का मान मिल जाएगा, जो कि हो जाएगा two four nine point four eight. मैं फोर को दो तरीके से लिखता हूँ, आप समझ रहे होंगे। ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। क्यों भैया, भाग में हो जाएगा ना। तो ऐसी अवस्था में क्या होगा, ऊपर वाली गिनती का नीचे, नीचे वाली का ऊपर हो जाएगा गुणा। हम्म, तो ये इधर से आएगा, इधर पलट जाएगा, इतना तो आपको पता है। और ये जो दो है वो कहाँ चला जाएगा, जो दो है वो कहाँ चला जाएगा बोलो। देखो यार, देखो देखो सिंपल सा है, आ, इसको ऐसे समझो, इसी को कर देता हूँ, इनको गुणा कर लो तो चौवालीस बटा सात हो गया, बाकी को मारो गोली, इनको हटाओ, सिर्फ इनको ले लो, दो सौ उनचास ले लो बस समझने के लिए। अगर ये ऐसा होता तो इसका इसमें, इसका इसमें गुणा होता ना, यानी जो नीचे वाला ये गिनती है ये ऊपर चला जाएगा, दो सौ उनचास के साथ गुणा हो जाएगा, इसका इसमें हो जाएगा। तो कहने का मतलब क्या मतलब है, कहने का ये है कि सात के साथ इसका गुणा हो जाएगा, बाकी नीचे आ जाएंगे चौवालीस वाले जो हैं। ठीक है भैया, आगे बढ़ें, कोई दिक्कत नहीं ना? ठीक है चलो फिर, कोई दिक्कत नहीं ना बाबा। चलो गुणे सात और ये हो जाएगा आपका दो गुणा बाईस। इनको आप हल करोगे तो कितना आएगा, हल करना हर किसी को आता है, मुझे पूरा उम्मीद है आप पहले इनको दो से काटोगे, तो दो से काटोगे तो ये हो जाएगा दो एक कम दो, दो दूना चार, दो चौक आठ, ठीक है। अब दशमलव बढ़ा करके दो सौ चौदह, दो दूना चार, वन ट्वेंटी फोर पॉइंट कितना आएगा, नाइन एट, नाइन एट आएगा, सेवन फोर आएगा यार। एक मिनट रुको, दो चौक आठ होगा ना, रुको ना, कितना आएगा ये चार। अब ये हो गया, ठीक है। अब बाईस से भी इसको काट सकते हो कि नहीं, दशमलव में आया है। आ, देखो बच्चों थोड़ा सिस्टम हैंग कर रहा है, इस वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है, सॉरी इसके लिए, बार बार लाइक कर रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है वीडियो रुक रहा था। चलो अब क्या करेंगे, आ, इतना हल हो गया। अब इनको हम दो से काट सकते हैं, तो दो से इसको काटेंगे, आ, पहले दो से नहीं, पहले ग्यारह से काटते हैं, ठीक है। तो ग्यारह से काटेंगे इसको तो कितना आएगा, ग्यारह दूना बाईस। और इसको जब ग्यारह से काटेंगे तो मैं इसको कट करके इधर साइड में लिखूंगा तो कितना आएगा पता है तुम्हें, इलेवन पॉइंट थ्री फोर आएगा, लगभग इलेवन पॉइंट थ्री फोर आएगा। कैसे आएगा, कुछ लोग कंफ्यूजन में होंगे। तो देखो भैया, इसको क्या करना है, ग्यारह से भाग करोगे, एक सौ चौबीस था ना, तो ग्यारह एक कम ग्यारह जाएगा पहले, इसमें एक बचेगा, यह हो जाएगा चौदह, चौदह में फिर एक बार जाएगा तो ग्यारह एक कम ग्यारह, घटाने पर कितना आएगा, चौदह में से ग्यारह घटाओगे तीन आएगा, और जब ये घटाने पर क्या आया, तीन आया, और फिर दशमलव है तो दशमलव बढ़ जाएगा, और फिर ऊपर से सात उतार लोगे हो जाएगा सैंतीस, फिर कितनी बार जाएगा, तीन बार, ग्यारह तीन तैंतीस, ऐसे ले जाओगे आ जाएगा, ठीक है। दो से इसको काटोगे, दो एक कम दो, दो पंचे दस, पाँच दशमलव छः सात लगभग आएगा। फाइनल में एक सात बचा है और एक वो बचा है जो उधर था, तो फाइव पॉइंट सिक्स सेवन, इनका गुणा कर लोगे मेरे भाई तो कितना आएगा, थर्टी नाइन के लगभग आएगा। आर स्क्वायर बराबर थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स नाइन, मुझे लग रहा है इतना ही आएगा ना, हम्म दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं। अब इनका क्या करेंगे, स्क्वायर हटा के इधर वर्गमूल लगा लेंगे, ठीक है। यहाँ बता देता हूँ, यहाँ पे समझ लो, नीचे स्क्वायर हटा के यहाँ क्या करेंगे, वर्गमूल लगा लेंगे, तो आर बराबर हो जाएगा अंडर रूट thirty nine point six nine, और फिर आर बराबर हो जाएगा आपका क्या, अरे वही प्लस माइनस लगभग सिक्स पॉइंट तीन, क्या हो जाएगा सिक्स पॉइंट तीन। और ये क्या आ गया सेंटीमीटर, क्योंकि ये एरिया नहीं है, ये रेडियस निकाल रहे थे। अब हम निकाल लेंगे वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर। चलो आगे बढ़ें, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, अगला नेक्स्ट पेज, रुकना स्लाइड बदलता हूँ। अगले पेज पे वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, मुझे लगता है अगला पेज बिजी होगा शायद, नौ नंबर क्वेश्चन के लिए रिजर्व है। तो छोटा सा है, इसको हम इसी पे कर देंगे वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, इसको साइड में कर देते हैं, आप इसको लिख लो, नोट कर लो जल्दी। हो गया, कर लिए, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा छोटा कर दूंगा, बाकी मैं कहीं ले नहीं जाऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है भैया। तो आ, रुकना, इसको मैं थोड़ा छोटा कर दूंगा, इधर साइड में कर दूंगा छोटा करके, जिससे मैं आगे इसको हल कर सकूं और दिखेगा, लेकिन थोड़ा छोटा दिखेगा बस। तब तक आप लिख लो, लिखना चाहो, दिख तो रहा है ना ये, बस डन। चलो अब यहाँ पे लिखो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, यानी अर्धगोले का आयतन बराबर। क्वेश्चन देख लो एक बार, अर्धगोलाकार गुंबद है, कह रहा है गुंबद के अंदर हवा का आयतन कितना है, तो जितना गुंबद का आयतन होगा मतलब उस अर्धगोले का आयतन होगा वही उसका भी होगा। तो लिखो अर्धगोलाकार गुंबद का आयतन बराबर, अर्ध गोलाकार गुंबद का आयतन बराबर, आयतन मतलब वॉल्यूम, ठीक है भैया। सूत्र क्या होता है, two upon three pi r cube, जो गोले का होता है उसका जो अर्धगोला होता है उतना ही होता है। तो बाईस बटा सात रेडियस अभी मैंने निकाला है सिक्स पॉइंट तीन है, तो सिक्स पॉइंट तीन गुणा सिक्स पॉइंट तीन कितनी बार है, तीन बार है। और सात से इनको हल करोगे तो सात नवाई तिरसठ, एक अंक पर दशमलव लगा था, एक अंक पर दशमलव लगा दिया। तीन से इनको काट दोगे तो तीन त्रिका नौ, एक अंक पर दशमलव लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं। बाईस दूना चौवालीस, नीचे के सब निपट गए, सिर्फ ऊपर ऊपर के बचे हैं। हम्म, इनका आपस में गुणा करोगे सिक्स पॉइंट तीन, सिक्स पॉइंट तीन का और जीरो पॉइंट तीन का, सबका गुणा कर लो, इलेवन पॉइंट समथिंग आएगा। कर लो, कितना आएगा, इलेवन पॉइंट नौ जीरो सात लगभग आएगा। इसको चौवालीस से गुणा कर लो और उत्तर माला मिला लो, पाँच सौ तेईस आ रहा है। कितना आएगा, पाँच सौ तेईस ना, कर लो पाँच सौ तेईस आएगा लगभग। चौवालीस सत्ते सात चौक अट्ठाईस, लास्ट में आठ आएगा, दशमलव नौ सौ आठ सेंटीमीटर क्यूब। यानी यही क्या हो जाएगी, गुंबद के अंदर हवा का आयतन। देखो लास्ट में आठ कैसे आया पता है, सात का चार में गुणा करके। मल्टीपल आपको आना चाहिए, कैलकुलेशन आना चाहिए बाबू, ठीक है। कैलकुलेशन नहीं आता तो कमेंट करना, बताना, और आपको आना चाहिए। इस तरह से आपका एट नंबर हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, आ, इसको हिंदी में यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ और मैं इंग्लिश में पढ़ दे रहा हूँ, इंग्लिश में पढ़ दे रहा हूँ, सुन लो क्या कहता है। देखो नाइन नंबर देखो, कह रहा है twenty seven solid iron spheres each of radius R and surface area S are melted to form a sphere with surface area S, find the radius R for the new sphere. यानी ट्वेंटी सेवन जो है क्या है, सत्ताईस स्फेयर हैं लोहे के। देखो लिखा ना, सत्ताईस गोलों को पिघला करके उनको गला दिया गया, गला करके क्या बनाया गया, एक गोला बनाया गया। मतलब सत्ताईस गोला को पिघलाकर एक गोला बनाया गया। जैसे ये समझो कि सत्ताईस आलू ले लो, उसको उबाल के मींज के भरदा बनाओ और भरदा बना के फिर उसको गोलिया लो, तो क्या होगा, सत्ताईस आलू फोड़ के अगर उसको उबाल के फोड़ोगे और फिर उसकी गोली बना लोगे लोई, तो क्या होगी, बड़ी सी हो जाएगी ना। हाँ, लेकिन एक बात बताओ, जितना वजन उस आलू का था, मान लो एक किलो आलू थी सत्ताईस किलो, मतलब सत्ताईस आलू एक किलो वजन की थी, तो जो नया बनाओगे वो भी तो एक किलो रहेगा कि नहीं? हाँ, कुछ लोग कहेंगे उबालेंगे तो पानी में डालेंगे हो सकता बढ़ जाए ना, तो उबालने के केस में थोड़ा बहुत वजन बढ़ घट सकता है, लेकिन आप कच्ची आलू ना खून डालो और पानी ना बहने पाए एकदम, समझ रहे हो ना? अरे सीधी सी बात है, आप ऐसे समझ लो भैया, आटे की छोटी छोटी गोलियां बना लो सत्ताईस और उनको तौल लो, जितना उनका वजन होगा उनको फिर सत्ताईस सौ एक में मिला के एक गोली बड़ी बना लो, उतने वजन होगा ना। तो ये समझ लो कि कोई भी चीज़ को गला करके पिघला करके अगर हम कोई नया चीज़ बनाते हैं तो उसका जो आयतन है वॉल्यूम उतना ही रहता है, बशर्ते उसका कोई मटेरियल वेस्ट ना जाए, खराब ना जाए, ठीक है। तो दोनों का आयतन क्या होगा, बराबर होगा जितना पहले का रहा और जितना नया वाला बनाए उसका। तो क्या करेंगे, इन दोनों को बराबर दिखा देंगे, बस यही करना है। लिखो, पहले जो 27 गोले हैं पहले उनका लिखो, 27 का होने के बाद फिर एक का करेंगे, बड़े वाले का लिखो। नए बने गोले का आयतन बराबर 27 छोटे गोले का आयतन। आ, दिख रहा है ना, लिखिए नए बने गोले का आयतन बराबर 27 छोटे गोले का आयतन, छोटे गोले का आयतन, ठीक है। तो नए वाले गोले का आयतन क्या है भैया, जो नया बना है गोला, आ, देखो सिंपल है, हम मान लेते हैं, आ, यहाँ पर ले लो थोड़ा सा एक एग्जांपल समझने के लिए। मान लो कि 27 गोले थे, गोले नहीं अर्ध गोले, नहीं नहीं गोला ही था ना, एक मिनट यार, गोला बनाऊं क्या, दिखा देता हूं। ये, ये क्या है, गोला, स्फेयर। इसी तरह के क्या है, 27 गोलों को पिघलाया गया एक में और एक नया गोला बनाया गया। तो जो नया वाला गोला है, हम इसमें मान लेंगे कि जो नया वाला गोला है उसकी रेडियस आर डैश है, त्रिज्या, ठीक है। और जो पुराने वाले थे उन 27 उनका, उनका आर मान के चलेंगे, ठीक है। एक का निकाल लेंगे, एक का निकाल के 27 से गुणा कर देंगे। तो लिखो, लिखो भाई, लिखो फटाफट, चलो। तो क्या करेंगे, गोले का आयतन बराबर जो सिंपल वाला सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर का क्यूब, तो यहाँ पे आर डैश का क्यूब होगा बराबर 27 गुणा छोटे गोले का आयतन, जो सिंपल में गोले का सूत्र होता है वो लगाओगे चार बटा तीन पाई आर का क्यूब। देखो इसमें समझने में थोड़ी परेशानी होगी अगर दिमाग नहीं लगाओगे तो। चार बटा तीन से चार बटा तीन इधर कैंसिल हो गया, पाई से पाई कैंसिल हो गया। अब आपका बचा आर डैश का क्यूब बराबर सत्ताईस आर का क्यूब, ठीक है भैया, हम्म ठीक है ना बाबू। देखो दोनों तरफ आर का क्या है, क्यूब है ना, तो हम यहाँ पे दोनों तरफ घन निकाल सकते हैं, आर डैश का क्यूब बराबर सत्ताईस आर का क्यूब, दोनों तरफ क्या कर सकते हैं, इसका घन निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा आर डैश बराबर तीन आर, ठीक है, कोई डाउट नहीं किसी को। यानी आर डैश का मान क्या आ गया, तीन आर आ गया। ये क्या हो गया, आर का मान हो गया। तो निकालना क्या था, कह रहा था नए गोले की त्रिज्या आर डैश, इसको ज्ञात करना था। तो नए गोले की जो त्रिज्या आर डैश थी भैया वो तीन आर आ गई, ठीक है, ये आंसर हो गया। सेकेंड क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है वो भी देख लो। कह रहा है कि यस और यस ये डबल डैश का क्या निकालना है, इसका अनुपात निकालना, रेशियो निकालना है। यानी जो पहले वाले गोले का सरफेस एरिया था उसका और नए वाले का दोनों का क्या निकालना है, रेशियो फाइंड करना है, ठीक है मेरे भाई। चलो फिर कर लेते हैं, आओ चलो डन, आगे बढ़ें। चलो अगले पेज पे इसका रेशियो निकाल देते हैं। लिखो, आ, छोटे वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर और बड़े वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। लिखो लिखो लिखो, इसको दसवां होमवर्क है क्वेश्चन, ठीक है, इसको हल कर दूंगा, एक मिनट। लिखो, छोटे वाले गोले, हम्म, ऐसे लिख लो पहले, यस व यस डबल डैश में अनुपात बराबर क्या हो जाएगा, यस अपान यस डैश हो जाएगा, यही तो होगा, यही तो होगा ना। तो भैया हो जो छोटा वाला गोला है और जो नया बना है, देखो सिंपल है, <clears throat> छोटा वाला गोले का सब कुछ क्या होगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल वही होगा जो नॉर्मल में होता है, और नई का बने वाले में डैश लग जाएगा, क्यों, यही हो जाएगा ना। हम्म, इसमें क्या होगा, फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, आपका आ जाएगा आर का स्क्वायर बराबर आर डैश का स्क्वायर, क्यों भैया, यही आएगा ना बाबू। और आर डैश का मान तीन आर है, तो ये आर का स्क्वायर और इसकी जगह पर रखोगे तीन आर इसका स्क्वायर, दिख रहा है ना। फाइनल में हो जाएगा आर का स्क्वायर बराबर तीन त्रिक का नौ आर का square, R square R square cut जाएगा, तो क्या बचेगा वन अपान नाइन। फाइनल में वन रेशियो नाइन आंसर आएगा, वन अनुपात नौ। कोई डाउट नहीं किसी को ना, कोई तकलीफ तो बता देना, टेंशन नहीं लेना। आगे बढ़ूं, चलो देखो बाबू ये आपका हो गया भैया मेरे। अबे काहे को गिर जा रहा, रिमोट गिर गया, रुको नहीं बिगड़ा ये, चलो ठीक है।
दस नंबर क्वेश्चन ये है, इसको मुझे उम्मीद है कि आप लोग कर लोगे, इसको मैं होमवर्क दे रहा हूँ आप लोगों को। और इस तरह से आपका ये चैप्टर 13.8 खत्म हो गया और इसी क्वेश्चन के साथ बाबू आपका द एंड हो गया। क्या द एंड हो गया ये chapter, chapter 13, chapter 13 the end हो गया, क्योंकि इसमें अब 13 पॉइंट जो 9 है वो जरूरी नहीं है प्रैक्टिस के लिए, आप सभी प्रैक्टिस कर लेना और ये होमवर्क कर लेना एक, ठीक है। किसी को कोई डाउट रह गया तो मुझे जरूर बताना कमेंट करके, फट से बताओ जल्दी, टेंशन नहीं लेने का यार। अब बहुत बेहतरीन क्लास होगी बोर्ड पे और हम साइंस की क्लास भी लेके आने वाले हैं। कमेंट करके बताना आपको साइंस पढ़ना है, इंग्लिश पढ़ना है, कमेंट करना और खूब क्लास को शेयर करो दबा के। जितनी ज़्यादा बच्चे आएंगे उतनी बेहतरीन क्लास होगी, नए नए टीचर लेके आएंगे हम, बस आप ज़्यादा से ज़्यादा खूब शेयर करो, ज़्यादा बच्चे आएँ। Thank you.